निम्न में से कौन सी एक्सेल की टर्म नहीं है? MS excel की टर्म नहीं है। ऑप्शन देखते हैं। Cell, option B rows, option C column, option D document. तो हमारे जो MS excel होता है उसमें सेल भी होती है, रो भी होता है, कॉलम भी होता है, और जो ऑप्शन नंबर डी है डॉक्यूमेंट, ये हमारे एक्सेल शीट के अंदर नहीं होता है। तो ऑप्शन नंबर डी हमारा सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, पहले वाले वर्कशीट पर जाने के लिए हम कौन सी शॉर्टकट का प्रयोग करते हैं? अगर हम प्रेजेंट टाइम में किसी वर्कशीट पर काम कर रहे हैं और पहले वाली वर्कशीट पर जाना है तो हम कौन सी शॉर्टकट की का उपयोग करेंगे? ऑप्शन देखते हैं, अल्ट के साथ पेज अप, कंट्रोल के साथ पेज अप, कंट्रोल के साथ पेज डाउन, शिफ्ट के साथ टैब। तो ऑप्शन नंबर बी हमारा सही जवाब हो जाएगा, कंट्रोल के साथ पेज अप। इसे प्रेस करते ही हम पहले वाली वर्कशीट पर चले जाएंगे। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, MS excel 2010 का उपयोग विभिन्न प्रकार की कौन सी गणना में किया जाता है जो सिंपल से लेकर कॉम्प्लेक्स कार्यों तक उपयोग होती है? कौन से कार्यों से? सिंपल कार्यों से लेकर कॉम्प्लेक्स कार्यों तक उपयोगी होती है। ऑप्शन देखते हैं। ऑप्शन नंबर वन गणना, option B manipulation, option C presentation, option D expression. तो जो हमारी गणना का काम होता है कौन सा, एक्सेल में हम कौन सा काम करते हैं? गणना का। ऑप्शन नंबर ए हमारा सी जवाब हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए से में है गणना। तो हम MS excel 2010 का उपयोग विभिन्न प्रकार की गणना में करते हैं जो सिंपल से लेकर जटिल गणनाएं तक कर सकता है। तो ऑप्शन नंबर ए हमारा सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, निम्न में से कौन से कैरेक्टर का प्रयोग फोल्डर फाइल को नाम देते समय नहीं किया जाता? फोल्डर और फाइल को नाम देते समय नहीं किया जाता। Greater than, less than, double colon, slash, उपरोक्त सभी। तो ये जो तीनों ही सिंबल हैं इनका उपयोग फोल्डर या फाइल का नाम देते समय नहीं किया जाता। तो आंसर होगा हमारा उपरोक्त सभी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, जब आप एक से अधिक रिफ्रेश डेटा शीट पर काम कर रहे होते हैं तो यह क्या शीट्स कहलाती हैं? तो ये शीट्स क्या कहलाती हैं जब हम बहुत सारी रिफ्रेश डेटा शीट पर काम कर रहे होते हैं? ऑप्शन देखते हैं, refreshing multiple, crop, A and B both, इनमें से कोई नहीं। तो जब हम बहुत सारी डेटा रिफ्रेश डेटा शीट पर काम करते हैं तो ये हमारी रिफ्रेशिंग मल्टीपल कहलाती हैं। क्या कहलाती हैं? रिफ्रेशिंग मल्टीपल शीट्स कहलाती हैं। ऑप्शन नंबर ए हमारा सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, MS Excel 2010 में किसी कॉलम की डिफ़ॉल्ट चौड़ाई कितनी होती है? MS Excel के अंदर जो हमारे कॉलम होते हैं, उनकी जो डिफ़ॉल्ट चौड़ाई होती है, वो कितनी होती है? ऑप्शन देखते हैं। आठ पॉइंट, ऑप्शन बी आठ पॉइंट तैंतालीस पॉइंट, आठ पॉइंट तैंतालीस पॉइंट, ऑप्शन सी छः पॉइंट चौदह पॉइंट, ऑप्शन डी सात पॉइंट। तो आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी आठ पॉइंट तैंतालीस पॉइंट। कितनी होती है? आठ पॉइंट तैंतालीस। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, सबसे पुराना स्प्रेडशीट पैकेज निम्न में से कौन सा है? सबसे पुराना स्प्रेडशीट पैकेज कौन सा है? ऑप्शन ए देखते हैं, एक देखते हैं VisiCalc, option B Lotus one two three, option C Excel, option D Star Call. तो इसका आंसर होगा हमारा option number A VisiCalc. Next हमारा क्वेश्चन है, एक सेल में अधिकतम कितने वर्ण हो सकते हैं? जो हमारी एक सेल होती है इसमें अधिकतम हम कितने वर्ण लिख सकते हैं? ऑप्शन ए देखते हैं बत्तीस हज़ार सात सौ सड़सठ, ऑप्शन बी बत्तीस हज़ार दो सौ छप्पन, ऑप्शन सी सोलह हज़ार दो सौ छप्पन, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो हम एक सेल के अंदर बत्तीस हज़ार सात सौ सड़सठ कैरेक्टर लिख सकते हैं। ऑप्शन नंबर ए हमारा सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, किसी वर्कशीट में एक्टिव सेल किस प्रकार से डिस्प्ले होती है? जो हमारी एक्टिव सेल होती है वो किस प्रकार से हमें दिखाई देती है? ऑप्शन ए एक डेटा बॉर्डर, एक dotted border, option B blanked border, option C dark विस्तृत बॉर्डर, ऑप्शन डी एक ग्रे कलर बॉर्डर। तो हमारी जो एक्टिव सेल होती है वो डार्क विस्तृत बॉर्डर के रूप में एक्टिव रहती है, वो हमें डिस्प्ले होती है, दिखाई देती है। ऑप्शन नंबर सी हमारा सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, सेल संदर्भ या सेल रेफरेंस क्या है? सेल संदर्भ क्या है? ऑप्शन ए देखते हैं, वर्कशीट में सेल की रेंज को संदर्भित करता है। ऑप्शन बी इसे एक फॉर्मूला में इस्तेमाल किया जाता है जिससे वास्तविक मान या डेटा प्राप्त होता है। Option C A and B both, option D इनमें से कोई नहीं। तो हमारा जो सेल संदर्भ होता है वो वर्कशीट की सेल रेंज को संदर्भित करता है। ऑप्शन ए भी सही है। इनमें से एक फॉर्मूला में इस्तेमाल किया जाता है जिससे वास्तविक मान या डेटा प्राप्त होता है, ये बात भी सही है। तो आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी ए और बी बोथ। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, वर्कशीट में सेल रेफरेंस बाय डिफ़ॉल्ट होता है। जो हमारा सेल्स रेफरेंस होता है वो बाय डिफ़ॉल्ट कितना होता है? ऑप्शन ए देखते हैं relative, option B absolute, option C and B both, option D mixed reference. तो हमारा जो सेल रेफरेंस होता है वो बाय डिफ़ॉल्ट होता है, वो रिलेटिव होता है। कौन सा होता है? रिलेटिव। ऑप्शन नंबर ए हमारा सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, वर्कशीट में सेल रेफरेंस के प्रकार हैं। वर्कशीट के अंदर सेल रेफरेंस के कौन कौन से प्रकार हैं? ऑप्शन ए देखते हैं, रिलेटिव, ये भी हमारा क्या है, सेल रेफरेंस। एब्सोल्यूट, ये भी हमारा सेल रेफरेंस है। ऑप्शन सी मिक्स्ड रेफरेंस, ये भी हमारा क्या है, सेल रेफरेंस है। तो आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी, उपरोक्त सभी। ये जो तीनों ही पॉइंट है हमारे, ये क्या है, सेल रेफरेंस के प्रकार हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, एक वर्कशीट की सभी डाटा को चयनित करने के लिए हम प्रयोग करते हैं। एक वर्कशीट के अंदर जितना भी हमारा डाटा है उस सारे डाटा को सिलेक्ट करना है तो हम कौन सी शॉर्टकट की का उपयोग करेंगे? तो ऑप्शन नंबर ए हमारा सी जवाब हो जाएगा, कंट्रोल के साथ ए। जैसे हम कंट्रोल के साथ ए प्रेस करते हैं तो, तो हमारे वर्कशीट का कंप्लीट डाटा क्या हो जाता है, सिलेक्ट हो जाता है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, कंडीशनल फॉर्मेटिंग में अधिकतम कितनी शर्तें दे सकते हैं? कंडीशनल जब फॉर्मेटिंग हम लगाते हैं, इफ़ वाला फॉर्मूला, जो हमारा इफ़ वाला फॉर्मूला होता है वो कौन सा होता है, कंडीशनल फॉर्मेटिंग का। तो हम इसमें अधिकतम कितनी शर्तें दे सकते हैं? ऑप्शन ए देखते हैं दो, ऑप्शन बी तीन, ऑप्शन सी पाँच, कोई नहीं। तो हम इसके अंदर कितनी शर्तें दे सकते हैं? अधिकतम तीन शर्तें। ऑप्शन नंबर सी हमारा सी जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, क्लियर कमांड द्वारा किसे हटाया जा सकता है? क्लियर कमांड द्वारा हम किसे हटा सकते हैं? अगर हम किसने किसी सेल में कोई टेक्स्ट वगैरह लिखा है और हम क्लियर कमांड दबाते हैं तो हम कौन-कौन सी चीज़ें हटा सकते हैं? ऑप्शन ए देखते हैं all format, option B content come and comment, option C उपरोक्त सभी, ऑप्शन डी उपरोक्त में से कोई नहीं। तो हम क्लियर फॉर्मेट के द्वारा या क्लियर कमांड के द्वारा ऑल फॉर्मेट भी हटा सकते हैं, कंटेंट भी हटा सकते हैं जो भी सेल में हमने लिखा है, या फिर उसमें जो भी हमने कमेंट किया है वो भी हटा सकते हैं। तो ऑप्शन नंबर सी हमारा सी जवाब हो जाएगा, उपरोक्त सभी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, Microsoft excel में फॉन्ट की न्यूनतम व अधिकतम साइज होती है। फॉन्ट की न्यूनतम व अधिकतम साइज कितनी होती है? ऑप्शन ए देखते हैं न्यूनतम एक और अधिकतम बेहतर, ऑप्शन बी न्यूनतम एक अधिकतम चार सौ नौ, न्यूनतम आठ अधिकतम बेहतर, न्यूनतम आठ या अधिकतम चार सौ नौ। तो कौन सा आंसर हो जाएगा हमारा? ऑप्शन नंबर बी। हम एक एक्सेल की सीट के अंदर न्यूनतम फॉन्ट साइज एक कर सकते हैं और अधिकतम कितनी कर सकते हैं, चार सौ नौ तक। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, किसी वर्कशीट में सेल को मर्ज एंड सेंटर करने का कमांड कौन से टैब में होता है? सेल को मर्ज एंड सेंटर करने का कमांड, ये हमारे बहुत सारे सेल हैं, सिलेक्टेड सेल को हमें मर्ज एंड सेंटर करना है, तो ये जो कमांड होती है ये कौन सी टैब में होती है? ऑप्शन देखते हैं। Option A home tab, option B insert tab, option C page layout tab, option D view tab. तो ये जो हमारी कमांड होती है वो सबसे पहले नंबर की टैब होम टैब के अंदर ही होती है, मर्ज एंड सेंटर टैब। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, सेल में लिखे गए किसी टेक्स्ट को वर्टिकल व डायगोनली रोटेट करने के लिए किस कमांड का उपयोग करेंगे? वर्टिकल या डायगोनली रोटेट करना है किसी टेक्स्ट को तो हम कौन सी कमांड का उपयोग करेंगे? ऑप्शन देखते हैं। Option number A wrap text, option B degree text, option C orientation, option D none of this. तो हम टेक्स्ट को वर्टिकल या डायगोनली रोटेट करने के लिए हम ओरिएंटेशन का उपयोग करते हैं। किसका उपयोग करते हैं? ओरिएंटेशन का। जो हमारा option number A word text, इसका उपयोग कब करते हैं? जब हमारा सेल के अंदर टेक्स्ट लिखा है लेकिन वो सेल से बाहर जा रहा है, तो हम क्या करते हैं, उसे सेल में ही रखने के लिए वो रैप टेक्स्ट का उपयोग करते हैं। तो आंसर हो जाएगा हमारा option number C orientation. Next हमारा क्वेश्चन है, चयनित सेल का बैकग्राउंड कलर बदलने के लिए कौन सी कमांड का उपयोग करेंगे? चयनित जो सेल है इसका जो बैकग्राउंड कलर है ये बदलना है तो कौन सी कमांड का उपयोग करेंगे? ऑप्शन ए देखते हैं fill colour, option B font colour, option C text colour, option D all of above. तो हम सेल के अंदर का कलर बदलने के लिए फिल कलर का उपयोग करते हैं। इससे क्या होगा, कलर का जो बैकग्राउंड है उसका कलर चेंज होगा, टेक्स्ट का कलर चेंज नहीं होगा, फॉन्ट का कलर चेंज नहीं होगा, केवल सेल के बैकग्राउंड का कलर चेंज होगा। तो ऑप्शन नंबर ए हमारा सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, MS excel में प्रथम व अंतिम रो का नंबर होता है। MS excel के अंदर जो हमारी रो होती हैं, ये क्या है हमारी रो, ये रो है और ये कॉलम। तो जो प्रथम रो होती है और अंतिम रो होती है उसका नंबर क्या होता है? प्रथम रो एक से स्टार्ट होती है और अंतिम रो कौन सी होती है? तो अंतिम रो होती है दस लाख अड़तालीस हज़ार पाँच सौ छिहत्तर। ऑप्शन नंबर ए हमारा सही जवाब हो जाएगा। प्रथम रो का नंबर होता है एक और अंतिम रो का नंबर कितना होता है? दस लाख अड़तालीस हज़ार पाँच सौ छिहत्तर। ये काफ़ी बार एग्जाम में पूछा जाता है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, microsoft excel में प्रथम व अंतिम स्तंभ का नाम होता है। microsoft excel के अंदर जो प्रथम स्तंभ होता है और अंतिम स्तंभ होता है, उनका नाम क्या है? स्तंभ कौन से होते हैं? ये जो हमारे सीधे होते हैं, कॉलम, जिन्हें हम कॉलम भी बोलते हैं। ये हमारे क्या है? स्तंभ। फर्स्ट का नाम क्या होता है? ए, और जो लास्ट में होता है उसका नाम क्या है? तो उसका नाम क्या होता है? एक्स एफ डी। क्या होता है? X F D. Option number B हमारा सही जवाब हो जाएगा। पहला जो कॉलम होता है उसका नाम ए होता है और लास्ट वाले कॉलम का नाम होता है एक्स एफ डी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, MS excel 2010 में बाय डिफ़ॉल्ट कितनी वर्कशीट होती है? बाय डिफ़ॉल्ट कितनी वर्कशीट इंटर रहती हैं? तो जो हमारा MS excel होता है उसके अंदर नीचे हमारी वर्कशीट होती है, वर्कशीट वन टू थ्री, इस प्रकार से बाय डिफ़ॉल्ट कितनी होती हैं? तो एक MS excel के अंदर बाय डिफ़ॉल्ट तीन सीटें होती हैं। कितनी होती हैं? तीन वर्कशीटें उपलब्ध होती है। हम और भी न्यू पर क्लिक करके वर्कशीट ला सकते हैं या फिर जो पहले से वर्कशीट है उनको डिलीट भी कर सकते हैं, कम भी कर सकते हैं। बाय डिफ़ॉल्ट कितनी होती हैं? तीन वर्कशीट होती हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, रो और कॉलम का इंटरसेक्शन एक रेक्टेंगल शेप में होता है जो क्या कहलाता है? जो हमारी रो हैं और कॉलम होते हैं, इनका जो इंटरसेक्शन होता है, रेक्टेंगल होता है, वो क्या कहलाता है? तो हमारा जो इंटरसेक्शन होता है, रेक्टेंगल होता है, वो क्या कहलाता है? सेल कहलाता है। ऑप्शन नंबर बी हमारा सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, MS excel 2010 में सेल में कमेंट लिखने को कहते हैं। MS excel 2010 में ये हमारी जो सेल है इसके अंदर हम जो कमेंट लिखते हैं, इस कमेंट लिखने को क्या कहते हैं? ऑप्शन देखते हैं, cell tip, cell rate, colon, cell commenting. तो इसके अंदर जो हम कमेंट लिखते हैं उसे हम कहते हैं सेल टिप। क्या कह लेते हैं? कहते हैं cell tip. Option number A हमारा सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, MS excel 2010 में किसी भी वर्कशीट का नाम मैक्सिमम कितने कैरेक्टर में हो सकता है? MS excel में किसी भी वर्कशीट का नाम मैक्सिमम कितने कैरेक्टर का हो सकता है? जो भी हम वर्कशीट बनाते हैं उसका जो नाम देते हैं हम वो कितने कैरेक्टर का हो सकता है? ऑप्शन देखते हैं, अट्ठाईस, ऑप्शन बी उनतीस, ऑप्शन सी तीस, ऑप्शन डी इकतीस। तो हमारी जो एक वर्कशीट का मैक्सिमम नाम होता है वो हम इकतीस कैरेक्टर में दे सकते हैं। ऑप्शन नंबर डी हमारा सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, वर्कशीट के एक स्थान से फॉर्मेटिंग को कॉपी कर किसी दूसरे स्थान पर फॉर्मेटिंग अप्लाई करने के लिए आप किसका उपयोग करेंगे? फॉर्मेटिंग को एक सेल से कॉपी करना है और दूसरे सेल में ट्रांसफ़र करना है, तो हम कौन सी कमांड का उपयोग करेंगे? ऑप्शन देखते हैं। Option number A, home tab पर जाकर कॉपी एंड होम टैब पर जाकर paste command. Option B, by by option का using control shift and control V. Option C, there is no way to copy the formatting and move is to another location in Excel. Option D, formatting paint में जाकर बटन पर स्टैंडर्ड टूल बार पर जाकर हम फॉर्मेट को कॉपी कर सकते हैं। तो इसमें आंसर आएगा हमारा option number D, format painter button पर जाकर हम स्टैंडर्ड टूल बार पर जाकर उसका जितना भी फॉर्मेट होता है उस पूरे फॉर्मेट को क्या कर सकते हैं, कॉपी कर सकते हैं। तो ऑप्शन नंबर डी हमारा सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, Microsoft excel 2010 में चयनित सेल से एक चार्ट बनाने के लिए क्या किस क्या शॉर्टकट बटन दबाया जा सकता है? MS excel में चयनित सेल में एक चार्ट बनाना है, आपको सिलेक्टेड सेल के अंदर क्या बनाना है, एक चार्ट बनाना है, तो उसके अंदर कौन सी शॉर्टकट की का प्रेस यूज करेंगे? तो ऑप्शन देखते हैं F three, F five, F seven, F eleven. तो जब हमें चार्ट बनाना होता है तो हम एफ इलेवन का उपयोग करते हैं, तो हमारे कौन सा आंसर हो जाएगा, option number D, F eleven. Next हमारा क्वेश्चन है, जब आप एक फॉर्मूला कॉपी करते हैं तो कौन किस प्रकार से करते हैं? तो ऑप्शन देखते हैं, excel formula की मूल प्रति मिटा देता है, नहीं, जब हम फॉर्मूला कॉपी करते हैं तो मूल फॉर्मूला की प्रति नहीं मिटती, तो ऑप्शन ए तो है गलत। ऑप्शन बी देखते हैं, एक्सेल न्यूली कॉपीड फॉर्मूला से सेल रेफरेंसिंग संपादित करता है, ये बात बिल्कुल सही है। ये क्या करेगा, सेल रेफरेंस के द्वारा उस डाटा को ट्रांसफर करता है, तो ऑप्शन नंबर बी हमारा सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, MS excel 2010, MS excel 2010 chart में कौन सा डेटा बिंदु का वास्तविक मूल्य होता है? कौन सा डेटा बिंदु का वास्तविक मूल्य होता है? ऑप्शन ए देखते हैं लीजेंड, ऑप्शन बी चार्ट शीर्षक, option C grid line, option D data label. तो आंसर हो जाएगा हमारा option number D data label. Next हमारा क्वेश्चन है, MS excel 2010 किस पैकेज में होता है? MS excel 2010 किस पैकेज में होता है? ऑप्शन ए देखते हैं M S Office, option B colour draw, option C page maker, option D Tally. तो हमारा जो MS excel 2010 है ये माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस के पैकेज में शामिल होता है। माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस पैकेज के अंदर M S Word, PowerPoint, M S Excel, M S Excel C, ये सभी सॉफ्टवेयर क्या आते हैं, शामिल होते हैं।
नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, microsoft excel 2010 में बनाई गई फाइल का पूर्व निर्धारित नाम होता है। microsoft excel में जो भी हम फाइल बनाते हैं उसका बाय डिफ़ॉल्ट नाम क्या होता है? तो इस फाइल का नाम होता है हमारा book one. Option number B हमारा सी जवाब हो जाएगा। क्या नाम होता है? बुक वन।